किस वीडियो में हम लोग Bihar board class 7 प्रश्नावली 13.2 का क्वेश्चन नंबर 11 तक देख चुके हैं। इस वीडियो में हम 11 से आगे देखेंगे, तो देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए बिना समय गवाए हम यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है, एक ऐसे समकोण त्रिभुज, ये सब कितना था, कौन जो भी था कह रहा था त्रिभुज, सिर्फ और सिर्फ त्रिभुज, लेकिन ये कौन सा त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज।
स्टार्ट। तो दोस्तों
समकोण त्रिभुज की रचना कीजिए जिसमें कर्ण इनका दिया हुआ समकोण त्रिभुज का 5 सेंटीमीटर तथा समकोण बनाने वाली दो भुजाओं में से एक की लंबाई दिया हुआ है 3 सेंटीमीटर हो। तो चलिए हम इनको देख लेते हैं अपने कॉपी में। तो सबसे पहले हम जाएंगे अपने कॉपी में और यहाँ पे देखिए 12 नंबर में यहाँ पे हमने क्या किया, एक सबसे पहले रफ त्रिभुज बनाया। जैसे जैसे कह रहा था कह रहा था यहाँ पे एक बी सी समकोण त्रिभुज बनाने के लिए, तो हमने ए बी सी समकोण त्रिभुज बनाया। और इसके बाद कह रहा था यहाँ पे एक कोण दिया हुआ है, कर्ण दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे याद रखिएगा जो कोण सबसे बड़ा रहे, इसमें देखिए कौन कौन सा कोण सबसे बड़ा है, यहाँ पे जिनकी भुजा सबसे बड़ा रहे वो कौन, क्या कोण कहलाएगा, क्या कर्ण कहलाएगा। जैसे यहाँ पे ये देखिए, ये जो सबसे बड़ी भुजा किसका है, ये है एसी दिया हुआ है, तो एसी हमने कर्ण माना इनको 5 सेंटीमीटर। और एक भुजा हमारा दिया हुआ है 3 सेंटीमीटर, तो हमने यहाँ पे लंबा दिया हुआ था, लंबाई दिया हुआ था 3 सेंटीमीटर, तो ये क्या है लंबाई, लंबाई 3 सेंटीमीटर काट लिए। यहाँ पे अब काटेंगे इनको, तो चलिए हम देख लेते हैं प्रकार की सहायता से इनको बना लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले 3 सेंटीमीटर है तो 3 सेंटीमीटर नाप लेंगे इस प्रकार से। यहाँ पे हम नाप लेते हैं 3 सेंटीमीटर, तो ये हमारा हो रहा है 3 सेंटीमीटर। और इनको हम काट लेंगे इस प्रकार से, यहाँ से हम काट लेते हैं। तो हमने यहाँ पे इस प्रकार से काट लिया और यहाँ पे फिर इसको हम मिला देंगे इस प्रकार से, यहाँ पे हमने मिला लिया इस प्रकार से। और इनके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये तो बी सी था और यहाँ पे ए सी दिया हुआ है हमारा कितना 5 सेंटीमीटर, कर्ण दिया हुआ है हमारा 5 सेंटीमीटर, तो हम कर्ण काट लेंगे यहाँ से बिंदु से 5 सेंटीमीटर, इनको हम सी मानेंगे और यहाँ से 5 सेंटीमीटर, तो नाप लेते हैं इस प्रकार से, यहाँ पे 5 सेंटीमीटर इस प्रकार से माप लेंगे। यहाँ पे हमने देखिए यहाँ पे 5 सेंटीमीटर ले लिया और यहाँ से हम काट लेंगे इस प्रकार से 5 सेंटीमीटर। और यहाँ पे हमने चाप 5 सेंटीमीटर का काट लिया। और यहाँ पे देखिए ए बी रेखा जो है सीधी रेखा है, यहाँ पे क्या है सीधा है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ से सीधा रेखा ले लेंगे इस प्रकार से। तो हमने यहाँ पे इस प्रकार से सीधा रेखा ले लिया और इनको देखिए यहाँ पे कट कहाँ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे इस प्रकार से बिंदु लेंगे और इनको हम मिला लेंगे, यहाँ से हम मिला लेंगे इनको अच्छी प्रकार से, यहाँ से हम मिला लेते हैं अच्छी तरीका से, यहाँ से हमने इस प्रकार से मिला लिया और इनको हम लिख देंगे इस प्रकार से, यहाँ पे लिख देते हैं पेन की सहायता से हम यहाँ पे लिख लेते हैं। यहाँ पे इनको माने हैं ए, इनको माने हैं बी, ये क्या है, समकोण है, तो हम इस प्रकार से समकोण समकोण त्रिभुज कहते किसे हैं ये भी आपको हमेशा याद रखना होगा। समकोण त्रिभुज हम उस त्रिभुज को कहते हैं जिनकी एक कोण नब्बे डिग्री का हो। याद रखिएगा, जिनकी एक कोण नब्बे डिग्री का हो उसे क्या कहते हैं, समकोण त्रिभुज। और दो कोण क्या होना चाहिए, नब्बे डिग्री से छोटा होना चाहिए। तो ये हमारा हो गया नब्बे डिग्री का और ये दोनों क्या होगा, छोटा होगा। तो इस प्रकार से ये हमने समकोण त्रिभुज बना लिया। इसमें अब लिखेंगे रचना। अब रचना में लिख देंगे पहला नंबर से, यहाँ पे वीडियो को स्किप करके लिख लेते हैं। तो अब देखिए हमने यहाँ पे फर्स्ट नंबर में लिखा है, सबसे पहले हमने एक रफ समकोण त्रिभुज बनाया। इसमें ये क्या है, समकोण त्रिभुज है, हमने समकोण त्रिभुज बनाया यहाँ पे। इसके बाद देखिए यहाँ पे इस चित्र के अनुसार हमने यहाँ पे बनाया है, इसमें तीन सेंटीमीटर लंबा एक बीसी रेखा खींचा। तीन सेंटीमीटर, ये क्या है, तीन सेंटीमीटर है, तीन सेंटीमीटर लंबा एक रेखा खींचा है ये। और इसके बाद देखिए यहाँ पे सी, देखिए सी से पाँच सेंटीमीटर पर क्या किया है, चाप खींचा है। यहाँ पे क्या किया है, चाप खींचा है। यहाँ पे देख लीजिए ये चाप खींचा है पाँच सेंटीमीटर पर। और इसके बाद देखिए चार नंबर में कह रहा है अब बी, बी को ए बी, ए बी, यहाँ पे बी को ए बी तथा सी को, सी को ए सी से क्या क्या है, मिलाया है। यहाँ पे ये मिला दिया है इस प्रकार से, और इसमें भी ये रेखा खींच दिया है, मिला दिया है। और इसमें लिखेंगे आप पाँच नंबर में इस प्रकार अभीष्ट त्रिभुज प्राप्त हुआ। तो इस प्रकार से हमने बारह नंबर देख लिया। अब देख लेते हैं तेरह नंबर कह रहा है समकोण त्रिभुज, इसमें भी क्या है, ये समकोण त्रिभुज पी क्यू आर बनाइए, जिसमें इनका कर्ण दिया हुआ है पी क्यू बराबर दस सेंटीमीटर।
देखिए तेरह
कर्ण को क्या करना है, पी क्यू मानना है और उनको दस सेंटीमीटर काटना है। इसके बाद क्यू आर, क्यू आर दिया हुआ है छः सेंटीमीटर। तो चलिए इनको भी हम देख ले। तो देख लीजिए तेरह नंबर में सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए इसमें पी और क्यू दिया हुआ है कर्ण, कर्ण कितना दिया है दस सेंटीमीटर, तो हमने दस सेंटीमीटर ले लिया। और इसके बाद यहाँ पे क्यू और आर दिया हुआ है छः सेंटीमीटर, और ये हमारा समकोण त्रिभुज है, तो हमने समकोण त्रिभुज बना लिया। तो इस प्रकार से हमें यहाँ पे अब क्या करना है, इनको बनाना है, ये तो रफ है, इनको बना लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, क्यू और आर छः सेंटीमीटर है तो क्यू आर छः सेंटीमीटर का एक चाप खींच लेंगे। यहाँ पे हम क्यू आर इस प्रकार से छः सेंटीमीटर नाप लेते हैं, तो ये हमारा हो गया छः सेंटीमीटर का चाप। और ले लेंगे अब यहाँ पे इस प्रकार से पहले हम क्या करते हैं, एक लकीर ले लेते हैं, यहाँ पे हम एक इस प्रकार से रेखा ले लेंगे और इसमें हम छः सेंटीमीटर का काट लेंगे। ये नपा हुआ छः सेंटीमीटर इस प्रकार से हमने क्या किया, काट लिया। और इस बिंदु पे हम इस प्रकार से करेंगे, ऐसे बिंदु डाल देंगे। और यहाँ पे देखिए P और Q दिया हुआ है दस सेंटीमीटर का। रखिएगा कर्ण हम उनको कहेंगे जो सबसे बड़ा कोण हो। इसमें देखिए सबसे बड़ा कौन सा होगा, यहाँ पे देखिए ये रेखा छोटा है, ये भी रेखा क्या है छोटा, और ये सबसे बड़ा रेखा है, तो इसको हम क्या कहेंगे, कर्ण कहेंगे। तो कर्ण दिया हुआ है इसमें दस सेंटीमीटर, तो कर्ण नाप लेंगे दस सेंटीमीटर और काट लेंगे। इस प्रकार से हम यहाँ पे नाप लेंगे। तो हमने यहाँ पे देखिए दस सेंटीमीटर का नाप लिया इस प्रकार से, और यहाँ पे हम काट लेंगे। यहाँ से हम अब सॉरी यहाँ से काटेंगे दस सेंटीमीटर, यहाँ से काटते हैं तो यहाँ पे कट रहा है। और इनको कटने के बाद देखिए यहाँ पे ये जो लाइन है, ये लाइन क्या है, सीधी लाइन है, तो हम क्या करेंगे, सीधी लाइन इस प्रकार से डाल देंगे, सीधा करेंगे एक बार।
पूरा सीधा होना चाहिए। इस प्रकार से हमने सीधा लाइन इस प्रकार से लिख दिया। और इसके बाद देखिए यहाँ पे जो कट रहा है इसमें यहाँ पे कट रहा है, तो यहाँ पे हम एक बिंदु डाल देंगे और इनको हम मिला लेंगे इस प्रकार से। यहाँ पे हम अच्छा से मिला देंगे, तो यहाँ पे हम मिला लेते हैं अच्छी प्रकार से। यहाँ पे इस प्रकार से हम मिला दिए। तो देखिए यहाँ पे मिलाए हैं, इसमें भी थोड़ा सा ये देखिए लकीर थोड़ा भी थोड़ा सा इधर हो गया है। और इनको हम लिखेंगे, अब इनको लिख देंगे। यहाँ पे जो जो किए हैं, यहाँ पे देखिए हमने आर और क्यू माना है, इनको आर, इनको माना है क्यू और इनको माना है पी। जैसे जैसे कह रहा था वैसे वैसे कर लिए। इसमें देखिए ये दिया हुआ है छः सेंटीमीटर, लिख देंगे छः सेंटीमीटर, और दूसरा दिया हुआ है दस सेंटीमीटर इस प्रकार से। और ये हमारा हो गया समकोण। समकोण मैंने बताया है परिभाषा। हम समकोण उस त्रिभुज को कहते हैं जिनकी एक कोण नब्बे डिग्री का हो और दूसरा कोण क्या हो, दोनों नब्बे डिग्री से छोटा हो। क्योंकि एक कोण क्या होता है समकोण का नब्बे डिग्री का हो और दूसरा क्या होता है न्यून कोण, यानी कि नब्बे डिग्री से छोटा। तो इसमें हमने इस प्रकार से लिख दिया है। अब हम क्या करेंगे, इनका लिख देंगे रचना में। तो दोस्तों हमने यहाँ पे रचना में लिख लिया है। सबसे पहले हमने एक रफ समकोण त्रिभुज बनाया, एक रफ समकोण त्रिभुज, ये हमारा रफ त्रिभुज है। दूसरा नंबर हमने लिखा छः सेंटीमीटर लंबा आर क्यू रेखा खींचा, आर और ये हो गया क्यू, छः सेंटीमीटर लंबा रेखा खींचा। इसके बाद देखिए तीसरा नंबर है क्यू से दस सेंटीमीटर पर, क्यू से दस सेंटीमीटर पर एक यहाँ पे चाप खींचा है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखेंगे चार नंबर, चार नंबर लिखेंगे, यहाँ पे देख लीजिए आर से पी आर, आर से पी आर रेखा, क्यू से पी आर या फिर बोल सकते हैं क्यू पी, क्यू पी या फिर बोल सकते हैं पी क्यू रेखा खींचा। इस प्रकार पाँच नंबर में लिखेंगे इस प्रकार अभिष्ट समकोण त्रिभुज प्राप्त हुआ। ये समकोण त्रिभुज है।